नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग। Fantasy Talent HuB YouTube channel में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों, कल इंडिया का परफॉर्मेंस देखकर सदमे में चला गया था, जैसे तैसे सदमे से बाहर आया हूं और अब वीडियो तैयार कर रहा हूं। मतलब इंडिया के अंदर आकर कोई टीम इंडिया को 100 रनों पर ऑल आउट कर दे और बिना कोई विकेट गवाए मैच को विन कर ले। दोस्तों, घोर कलयुग आ गया। एक तरफ बांग्लादेश इंग्लैंड को वॉश आउट कर रही है, एक तरफ इंडिया के आकर इंडिया के अंदर आकर इंडिया को कोई 100 रनों पर ऑल आउट कर रहा है। तो दोस्तों, बहुत ज़्यादा घोर कलयुग आ चुका है। अब चलिए दोस्तों, आज का मैच गुजरात और यूपी के मैच को हम कवर कर लेते हैं, पूरी इन्फॉर्मेशन आपको दे देते हैं जिससे आप एक अच्छा कॉम्बिनेशन तैयार कर सकें। और अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन पर प्रेस कर देना जिससे आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल जाए। और दोस्तों, जो हमारा फाइनल अपडेट है, मतलब जो हमारी फाइनल टीम होती है टॉस के बाद, जो आपको हम Telegram पे प्रोवाइड कराते हैं, वेदर रिपोर्ट, पिच रिपोर्ट, सब कुछ आपको मिलता है टॉस के बाद भी। तो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, क्लिक करिए, ज्वाइन करिए, वहीं पर आपको हमारा फाइनल अपडेट भी मिलेगा। तो चलिए दोस्तों, अब शुरुआत करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं वेन्यू के बारे में। मैच होगा ब्रेबॉर्न स्टेडियम मुंबई में और टोटल 8 मैचेस खेले गए हैं, 4 बार पहले, 4 बार सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने मैच को विन किया। एवरेज स्कोर है 169, मतलब 160 के आसपास आपको स्कोर देखने मिल जाएगा। अब चूंकि आज की जो दोनों टीमें हैं वो दोनों बराबर की हैं, तो आप इतना ही स्कोर एक्सपेक्ट करके चल सकते हैं। हाईएस्ट स्कोर 223 का है। अब लास्ट के कुछ मैचेस की अगर बात करें तो जो पिछला मैच था वो सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने जीता। आरसीबी ने धुरंधर बैटिंग की थी। धुरंधर आरसीबी ने नहीं, सिर्फ सोफी डिवाइन ने की थी। उन्होंने बड़ा कमाल बैटिंग किया, 99 रनों का स्कोर किया था और पावर प्ले में यहां पर एक विकेट हमने देखा। स्पिनर 3 विकेट यहां थे, यहां एक विकेट है। अब चूंकि आज जो टीम है उनके पास में स्पिनर ही ज़्यादा बेहतर है, उनके पास में कोई भी ऐसा मीडियम फास्ट बॉलर नहीं जिसे देखकर हम कहें कि हाँ ये आएगा और विकेट निकालेगा। तो ऐसे में ज़्यादातर विकेट आपको स्पिनर्स के खाते में ही देखने मिलेंगे। तो सारे जो क्वालिटी स्पिनर्स हैं दोनों टीमों के पास में, उन्हें अपनी टीम में पिक कर लीजिएगा। अब कौन कौन से बैटर्स आपके लिए बेहतर रहेंगे वो हम यहाँ पर देखेंगे। हालांकि जो स्कोर है वो लगभग आपको 150 के आसपास देखने मिलेगा। तो एक ऑलराउंडर आपके लिए बेस्ट चॉइस है कैप्टन वाइस कैप्टनसी के लिए। और साथ में अगर आप वाइस कैप्टनसी के लिए जा रहे हो तो वहां पर भी आप गेंदबाज को सेलेक्ट करें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। अब हम यहाँ पे बात करते हैं दोनों टीमों के हेड टू हेड परफॉर्मेंस के बारे में। सबसे पहले दोस्तों वीडियो को लाइक करो यार, आप लोग वीडियो देख रहे हो, पसंद करते हो तो लाइक कर देना, नहीं करते हो पसंद तो भी लाइक कर देना, आपका कुछ नहीं जा रहा। तो गुजरात की जो टीम है उसने अपने पिछले मैच में 169 का ही स्कोर किया था, जिसे यूपी ने चेस कर लिया था। इस मैच में शबीनी मेगाना ने 24 का स्कोर किया था, हरलीन देओल के 46 थे, गार्डनर के 25 और किम गर्थ ने 5 विकेट निकाले थे। किम गर्थ के 5 विकेट का भी रीजन है जो मैं आपको आगे दिखाऊंगा। और दूसरी तरफ किरण नवगिरे ने 53 का स्कोर किया था, ग्रेस हैरिस ने 59, दीप्ति शर्मा के 2 और सोफी एक्लेस्टोन ने भी 2 विकेट निकाले थे। अब यहां से अगर हम दोनों टीमों की चर्चा करें तो सबसे पहले आती है गुजरात।
गुजरात की तरफ से जो पहला नाम है वो है सोफी डंकले का। अब सोफी डंकले पिछले तीन मैच से चल रही है फ्लॉप, सबसे तेज 50 लगा चुकी हैं ऑलरेडी, लेकिन उसके बाद भी जो ये तीन फ्लॉप इनके निकले हैं तो इसके चलते हो सकता है कि इनको बाहर करके जो दूसरी प्लेयर है बेंच पर उन्हें मौका दिया जा सके। यहाँ पे 21 पारी में इन्होंने 535 रनों का स्कोर किया है और एवरेज इनका है 31 का, और तीन बार इन्होंने 50 से ऊपर का स्कोर किया है, जिसमें एक फास्टेस्ट 50 शामिल है इस टूर्नामेंट की। पहले बैटिंग करते हुए इनका लगभग 30 का एवरेज हमने देखा है और हालांकि इस टूर्नामेंट के अंदर इन्हें तीन बार राइट आर्म मीडियम आउट कर चुका है और दो बार राइट आर्म ऑफ ब्रेक ने आउट किया है। अब चूंकि जो सामने टीम है उनके पास में कोई क्वालिटी राइट आर्म मीडियम नहीं है, तो हम ऑफ ब्रेक को सोच सकते हैं कि ये इन्हें परेशान करे, तो आप दीप्ति शर्मा को यहाँ पे उम्मीद करें कि इन्हें परेशान करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पे एक और चीज़ जो मैं आपको बता रहा हूँ कि जब कोई क्वालिटी राइट आर्म मीडियम नहीं है जो इन्हें पावर प्ले में आके परेशान कर रहा है। पिछले दो मैचेस से हम क्या देख रहे थे कि एक बार इन्हें आउट कर दिया था नेट सीवर ने, एक बार इन्हें सोफी डिवाइन ने भी आउट किया। तो जब ये दोनों टीमें आमने सामने हुई हैं तो राइट आर्म मीडियम अगर अच्छा होता है तो दिक्कत आती है, लेकिन यहाँ पे राइट आर्म मीडियम कोई क्वालिटी वाला नहीं है, तो इनसे हम उम्मीद करेंगे कि स्टार्टिंग आपको अच्छी दें, स्टार्टिंग आपको अच्छी दें और आपको कुछ अच्छा स्कोर करके दे जाए। फिर आता है दोस्तों लॉरा वॉलवॉट का नाम। पिछले दो मैचेस में 50 कर चुकी हैं, एवरेज इनका लगभग 40 के आसपास है और टोटल इनके खाते में 8 बार 50 से ऊपर का स्कोर है पिछले दो सालों के अंदर, जिसमें पहले बैटिंग करते हुए 40 का एवरेज है। दो बार राइट आर्म मीडियम ने आउट किया, कमजोरी कोई है नहीं, तो लॉरा वॉलवॉट जो है वो आपकी कंफर्म पिक है। इसके बाद आती हैं दोस्तों शबीनी मेघाना। शबीनी मेघाना ने पिछले मैच में 31 किया था, हालांकि दोस्तों ये प्लेयर एवरेज रहेगी, अब देसी प्लेयर है तो परफॉर्मेंस भी आपको देसी मिला है क्योंकि 32 बॉलों में 31 का स्कोर किया था, तो ऐसा बार बार नहीं चल पाएगा। इनके 31 रन भी इसलिए बन गए थे क्योंकि सामने वाले सामने से जो लॉरा वॉलवॉट है दोस्तों वो तेज खेल रही थी। अब यहाँ पे इनके छह पारियों में इक्यासी रन हो चुके हैं और तीन बार राइट आर्म मीडियम ने आउट किया। ऑर्थोडॉक्स इनकी कमजोरी है, तो सोफी एक्लेस्टोन जो क्वालिटी गेंदबाजी करती हैं वो आउट कर जाएंगी। फिर आते हैं नंबर चार हरलीन देओल पे। हरलीन देओल ने अच्छा खेला है इस टूर्नामेंट के अंदर, हालांकि पिछले मैच में जो इनका बैटिंग डाउन था वो छठवें नंबर पर था। चूंकि टॉप ऑर्डर ने शुरुआत अच्छी दी थी तो हिटर को प्रमोट किया था, हिटर बोले तो एशले गार्डनर को प्रमोट किया था। अब यहाँ पे हरलीन देओल दोबारा से चार नंबर पर आपको खेलते हुए नजर आ सकती हैं। सात पारी में 189 रन और 33 का एवरेज इन्होंने किया। बहुत अच्छा टूर्नामेंट चल रहा है इनका, एक बार 50 से ऊपर का स्कोर ये कर चुकी हैं। और इनके बाद दोस्तों अगर आप इनकी देखेंगे इस टूर्नामेंट के अंदर अलग अलग गेंदबाजों ने आउट किया है तो कोई ज़्यादा समस्या इन्हें है नहीं। फिर नंबर पाँच पर आपको एशले गार्डनर मिलती हैं जो कि कैप्टनसी के लिए बेस्ट पिक है, क्योंकि ये आपको बैटिंग देंगी प्लस आपको साथ में अपने चार ओवर कंप्लीट करके देंगी। तो इनका तैंतीस पारियों में पच्चीस का एवरेज है और पाँच बार पचास से ऊपर का स्कोर है। अच्छी हिटर है और साथ में अगर देखा जाए जितने भी पचास किए वो पहले बैटिंग करते हुए किए हैं, सेकंड बैटिंग करते हुए इनके बैट से पचास नहीं निकला है। अब रही बात इनकी गेंदबाजी की, तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ बैटिंग अच्छी है, गेंदबाजी भी बेहतर है। बत्तीस पारियों में उनतालीस विकेट है। तो जो आपके जितने भी ओपोनेंट आपको मिलेंगे सबकी कैप्टन आपको एशले गार्डनर मिल जाएगी। अब डिपेंड करेगा कि वाइस कैप्टन आपको किस किसे बनाना है, वो हम आगे चलकर देखेंगे। अगर इनकी कमजोरी की बात करें तो लेग ब्रेक इन्हें परेशान करता है।
सामने वाली टीम में पी चोपड़ा और देविका वैद्य दो लेग ब्रेक गेंदबाजी करने वाली प्लेयर हैं जो कर सकती हैं। हालांकि दोस्तों दोनों एवरेज प्लेयर है, क्वालिटी बहुत ज़्यादा नहीं रखती हैं। फिर इसके बाद हाँ डी हेमलता है, ज़्यादा बैटिंग करने का मौका मिला नहीं, सात पारी में 94 रन और आठ पारी में 9 विकेट इनके खाते में दर्ज है। इसके बाद स्नेहा राणा है, टीम की कप्तान है, लगातार दोस्तों गेंदबाजी करती हैं तीन से चार ओवर की और एवरेज एक ही विकेट इन्हें मिल रहा है। तो हाल फिलहाल में मैं इनसे थोड़ा सा दूर ही रहना पसंद करूंगा। अगर कोई दूसरा ऑप्शन नहीं होगा तो मैं इन्हें अपनी टीम में जगह दूंगा। और इसके बाद दोस्तों यहाँ से हम आते हैं सुषमा वर्मा पे। विकेट कीपर में हमारे पास एलिसा हेली है, तो विकेट कीपर में हमें इनके पास जाने की आवश्यकता है नहीं, तो सुषमा वर्मा को तो आप अवॉइड करके चलने ही वाले हैं। और फिर है दोस्तों किम गर्थ, आपके पास एकमात्र अच्छी गेंदबाज है इस टीम की तरफ से राइट आर्म मीडियम में, किम गर्थ, जिन्हें ड्रॉप नहीं करना है आपको। बत्तीस पारी में छत्तीस विकेट इनके खाते में दर्ज है। स्पेशली जब बात आती है सेकंड इनिंग की तो सत्रह में तेईस विकेट निकाले हैं, जो कि कमाल है। और इसी के बाद दोस्तों तनुजा कंवर मिलती हैं। तनुजा कंवर ये आपके लिए डिफरेंशियल पिक का काम करेंगी दोस्तों। तनुजा कंवर, तनुजा कंवर क्यों डिफरेंशियल पिक है वो मैं आपको आगे समझा दूंगा, क्योंकि आपको कुछ प्लेयर्स की वीकनेस आगे दिखाने वाला हूं। बाकी इन्होंने दूसरी ऐसी प्लेयर ने जो विकेट निकाले हैं। और अंत में दोस्तों आपको अश्विनी कुमारी मिलती हैं, जो कि राइट आर्म मीडियम गेंदबाजी करती हैं। अब यहाँ से सीधे आते हैं हम दूसरी तरफ जो हमारी टीम है यूपी वॉरियर्स पे। तो यूपी वॉरियर्स की तरफ से पहला नाम है अलिसा हेली का। <clears throat> एलिसा हेली आठ रन का स्कोर किया, उससे पहले एक था। और दोस्तों विकेट कीपर है, ग्लव से तो स्कोर मिलना बिल्कुल तय है। अब बात आती है बैटिंग से कितना कर सकती हैं। 24 का एवरेज है, पांच बार 50 है, यहां तक कि शतक भी लगा चुकी हैं, तो बैटिंग तो अच्छी कर लेती हैं। अब इन्हें तीन बार राइट आर्म मीडियम ने आउट किया और दो बार आउट किया है ऑर्थोडॉक्स ने। यहाँ पे आप देखोगे ऑर्थोडॉक्स के तौर पे तो आपको मिलती है तनुजा कंवर, जो कि इनकी कमजोरी भी है। तनुजा कंवर मतलब जो कि ऑर्थोडॉक्स गेंदबाजी करती हैं। अब चूंकि मैंने आपको बताया कि तनुजा कंवर डिफरेंशियल पिक का काम करेंगी क्योंकि ये उतनी क्वालिटी रखती नहीं है। अब रही बात किम गर्थ की, Kim Garth right arm medium है और राइट आर्म मीडियम तीन बार इन्हें आउट कर चुका है, तो ये बैटल आपको देखने मिल सकता है पावर प्ले के अंदर। फिर आता है नंबर दो देविका वैद्य का नाम। देविका वैद्य छह पारी सत्तर रन, माफ कीजिएगा, देविका वैद्य छह पारी सत्तर रन सत्रह का एवरेज है और साथ में एक विकेट भी निकाला। अलग अलग गेंदबाजों ने आउट किया है, पर वैसे इनकी जो कमजोरी है वो है ऑफ ब्रेक गेंदबाजी। पांच का एवरेज है। अब आपको मिलती है कौन, एशले गार्डनर। एशले गार्डनर सामने वाली टीम में है, अच्छी गेंदबाज हैं, साथ में स्नेहा राणा ये भी ऑफ ब्रेक गेंदबाजी करती हैं, तो ये दो पिक ऐसी हैं जो इन्हें परेशान कर सकती हैं। फिर आता है दोस्तों किरण नवगिरे पे, इन्होंने एवरेज स्कोर करके दिया है अभी तक, ये आपको लगभग दस पंद्रह तक का स्कोर करके दे जाती है। हालांकि हमारे पास दूसरी और बेस्ट पिक हैं जिन्हें हम अपनी टीम में जगह देंगे, और इन्हें लेग ब्रेक ने दो बार और राइट आर्म मीडियम ने दो बार आउट किया है। फिर इसके बाद यहाँ दोस्तों किम गर्थ जो है वो परेशान कर सकती हैं, राइट आर्म मीडियम गेंदबाजी करती हैं, लेग ब्रेक आपको मिल नहीं पाएगा सामने वाली टीम में।
फिर इसके बाद आता है दोस्तों ताहिलिया मैकग्रथ का, जो कि वाइस कैप्टनसी के लिए अच्छी चॉइस है। हालांकि अगर ये गेंदबाजी करती तो और बेहतर होता दोस्तों, लेकिन रेगुलर गेंदबाजी नहीं कर रही हैं। तीस का एवरेज है बैटिंग में, चार पचास है। सेकंड बैटिंग करते हुए तीन पचास किए हैं। और रही बात गेंदबाजी की तो पैंतीस पारियों में बीस विकेट है, जिसमें पहले गेंदबाजी करते हुए सात विकेट और सेकंड गेंदबाजी करते हुए तेरह विकेट इन्होंने निकाले हैं। इनकी अगर हम बात करें कमजोरियों की तो आपको देखने मिलेगा कि ऑर्थोडॉक्स जो है वो इन्हें परेशान करता है। अट्ठारह का एवरेज है इनका ऑर्थोडॉक्स के सामने। अब चूंकि तनुजा कंवर यहाँ पर हैं, जैसा मैंने आपको बताया कि तनुजा कंवर आपके लिए डिफरेंशियल पिक का काम कर सकती है अगर थोड़ी सी बेहतर गेंदबाजी करें तो। फिर नाम आता है ग्रेस हैरिस का। ग्रेस हैरिस दोस्तों अभी तक तीनों मैचेस में स्कोर किया है और वाइस कैप्टनसी के लिए ये आपके पास एक अच्छी चॉइस है। इकतीस पारी में इकतीस का एवरेज है और सात बार पचास से ऊपर का स्कोर है। सात में गेंदबाजी अगर करती हैं तो सात विकेट भी निकाले हैं पंद्रह पारियों में। पहले गेंदबाजी करते हुए दो विकेट हैं और सेकंड गेंदबाजी करते हुए पांच विकेट इनके खाते में दर्ज हैं। यहाँ अगर कमजोरी की बात करें तो इनकी कोई वीकनेस है नहीं, तो ऐसे में ये आपको बेटर करके दे सकती हैं। दोनों बार अलग अलग गेंदबाजों ने आउट किया है तीन पारियों में से। और अंत में दोस्तों आपको सिमरन शेख मिलती है बल्लेबाजी के तौर पे। फिर यहाँ से गेंदबाजी सेक्शन शुरुआत होता है दीप्ति शर्मा से। तो दीप्ति शर्मा इस मैच के लिए एवरेज पिक है, मतलब सिर्फ आप इनकी गेंदबाजी पर डिपेंड करेंगे, वो भी सिर्फ एक विकेट के लिए। सिर्फ एक विकेट में इनसे एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। बाईस का एवरेज है बैटिंग में और छब्बीस पारियों में बत्तीस विकेट इन्होंने निकाले हैं। राइट आर्म मीडियम इन्हें तीन बार आउट कर चुका है। तो यहाँ पे नाम आता है किम गर्थ का, जो कि इस तरह की गेंदबाजी करती हैं। किम गर्थ का नाम हमने तीसरी बार देखा और आपने पिछले जो इन्होंने मैच खेला था तब इन्होंने पांच विकेट निकाले थे, आप उससे अंदाजा लगा सकते हो कि ऐसा क्यों हुआ था। फिर यहाँ पे सोफी एक्लेस्टोन, सोफी एक्लेस्टन आपके वाइस कैप्टनसी के लिए बहुत अच्छा पिक है। एक ग्रेस हैरिस, दूसरा सोफी एक्लेस्टोन, इन दोनों को आप ट्राई कर सकते हो। चौंतीस पारी पैंतालीस विकेट इनके पास है, जिसमें पहले गेंदबाजी करते हुए सत्ताईस तो सेकंड गेंदबाजी करते हुए अट्ठारह विकेट है। और इसके बाद मिलते हैं परशावी चोपड़ा, लेग ब्रेक गेंदबाजी, कोई विकेट नहीं मिला पिछले मैच में। राजेश्वरी गायकवाड़ छह पारी पांच विकेट इनके पास में है। और अंत में है अंजलि सरवानी, जिन्होंने सिर्फ दो विकेट अभी तक निकाले हुए हैं। अब दोस्तों टीम की तरफ से अगर हम कैप्टन वाइस कैप्टनसी की बात करें तो ताहिल, ग्रेस हैरिस और एशले गार्डनर, साथ में आप सोफी एक्लेस्टोन को अपना कैप्टन वाइस कैप्टन पिक कर सकते हैं। दोनों टीमों की तरफ से अगर हम कुछ ऐसे कंफर्म प्लेयर्स के बारे में चर्चा करें जो कि डिफॉल्ट होने चाहिए, जिनको आप अपनी टीम में ज़रूरी से पिक करोगे, तो हमारे पास में सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं दोस्तों गुजरात की तरफ से। तो गुजरात की तरफ से जो पहला नाम निकल कर आता है, मैं आपको ये स्टार्टिंग से दिखा देता हूँ, यहाँ से हम ऊपर आते हैं। तो पहला जो नाम है लॉरा वॉलवॉट का है, दूसरा नाम हरलिन देओल का है, तीसरा नाम आपके पास में एशले गार्डनर का है। तो दोस्तों यहाँ से जो तीन नाम है ये आपके लिए ये मान के चलिएगा कि बिल्कुल कंफर्म है, जिन्हें आपको टीम में जगह देनी है। इसके अलावा किम गर्थ को आप अपनी टीम में पिक कर सकते हो। अब अगर हम बात करते हैं जो दूसरी टीम है उसके बारे में, तो दूसरी टीम की तरफ से आपको एक एलिसा हेली को पिक करना है। एलिसा हेली आपके लिए कंफर्म पिक है। इसके बाद दोस्तों यहाँ से आप नीचे आएंगे सीधे ताहिल मैकग्रथ और ग्रेस हैरिस और साथ में दीप्ति शर्मा और सोफी एक्लेस्टोन, ये आपके लिए ज़रूरी है।
दीप्ति शर्मा, सोफी एक्लेस्टोन, ये आपके लिए ज़रूरी है, जिन्हें आप अपनी टीम में ज़रूरी से जगह देंगे। अब टीम कॉम्बिनेशन क्या कहता है वो मैं आपको दिखाता हूँ, और Telegram पे ज्वाइन करना मत भूलिएगा क्योंकि वहीं पर मैं आपको अपना फाइनल अपडेट दूंगा। Alyssa Healy, Grace Harris, Laura और हरलीन। इसके बाद में Deepti Sharma, Devika Vaidya, Tahlia McGrath, Ashleigh Gardner, Sneha Rana, Kim Garth और सोफी एक्लेस्टोन जो कि हमारी वाइस कैप्टन है। ये कुछ कॉम्बिनेशन है, बाकी टॉस के बाद देखेंगे कि क्या कुछ चेंजेस हमें करने हैं, वो मैं आपको Telegram पे बता दूंगा। तो रहिएगा वहां मेरे साथ में, आप लोगों से मैं फिर मिलूंगा। तब तक के लिए दोस्तों बाय, जय हिंद, जय भारत।